Hello friends, welcome to our channel. आप देख रहे हैं Next9life. आप सभी का स्वागत करना चाहेंगे। मैं हूं आपका दोस्त आकाश, मेरे साथ बैठी है नरगिस और बिग बॉस के पिछले एपिसोड की पूरी कहानी लेकर फिर से आपके सामने हाजिर है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमने पिछले एपिसोड में क्या-क्या देखा। पिछला एपिसोड काफी इंटरेस्टिंग रहा। दिव्या को लेकर तो बहुत बड़ी खबर आई है, साथ में प्रतीक को लेकर एक बहुत अच्छी खबर है और शमिता और राकेश के बीच अब क्या चल रहा है ये भी काफी इंटरेस्टिंग है जानना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दिव्या से ही शुरू करते हैं। तो दिव्या के लिए एक बहुत अच्छी खबर आई है जो नरगिस बताएंगी। नरगिस, क्या खबर आई?
देखिए, दिव्या को टिकट टू फिनाले जो टास्क चल रहा था बिग बॉस में, सारे कंटेस्टेंट उसमें बाहर निकल जाते हैं और Divya Agarwal को टिकट टू फिनाले का टिकट मिल जाता है। और जैसे अगर हम बात करें Divya Agarwal की, वो इकलौती ऐसी कंटेस्टेंट है बिग बॉस में जिन्होंने अभी तक मतलब सोलो परफॉर्म किया और बहुत ज्यादा अच्छे से उन्होंने सारी गेम, सारे टास्क उन्होंने अकेले लड़कों से ही भिड़ती हुई नजर आई। जिसके बाद बिग बॉस अनाउंस करते हैं कि दिव्या को मिल जाता है टिकट टू फिनाले। और ये एडवांटेज Divya Agarwal को इसलिए भी मिला क्योंकि उन्होंने अभी तक उनका कोई भी कनेक्शन नहीं रहा था और पांच हफ्ते जो भी उन्होंने बिग बॉस में निकाले उन्होंने सोलो परफॉर्म करके निकाले। इसके बाद ये उन्हें एडवांटेज मिलता है कि उन्हें टिकट टू फिनाले दे दिया जाता है।
तो दिव्या को मिल जाता है टिकट फिनाले, जिसका मतलब अब ये हुआ कि दिव्या की जो सीधी ट्रेन है वो अब फिनाले तक उतरेगी और उसके बाद उनके जीतने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये बहुत बड़ी खबर है, इसको लेकर जो है बाद में भी हम चर्चा करते रहेंगे, लेकिन फिलहाल आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि दिव्या और घर वाले जो हैं वो प्रतीक से काफ़ी नाराज लग रहे हैं। खासकर दिव्या की नाराजगी प्रतीक को लेकर काफ़ी ज़्यादा है। इसको लेकर नरगिस बताएंगी कि ऐसा क्यों है।
देखिए, हमने ज्यादातर देखा है कि टास्क के दौरान Pratik Sehejpal अपना आपा खोते हुए नजर आते हैं। वो टास्क में देखते नहीं है कि वो ऐसी ऐसी बातें शायद जितने भी कंटेस्टेंट उन्हें बोलते हुए नजर आते हैं शायद उन्हें नहीं बोलनी चाहिए। और काफी बार ऐसा होता है कि उनकी बातों से कंटेस्टेंट बहुत ज्यादा हर्ट होते हुए नजर आते हैं। जैसे हम बात करें शमिता शेट्टी की, तो Pratik Sehejpal से उनकी बहुत ज्यादा लड़ाई होते हुए नजर आती है और Divya Agarwal से तो उनकी बिल्कुल भी नहीं बनती है। डे फर्स्ट से Divya Agarwal से Pratik Sehejpal की बिल्कुल भी नहीं बनी, जिसके बाद दोनों के बीच बहुत ज्यादा लड़ाई हो जाती है टास्क के दौरान। इसके बाद सभी घर वाले, जितने भी घर वाले होते हैं, निशांत की बात करें जो कि उनके इतने अच्छे दोस्त हैं, या फिर बात करें मूस की, सभी उनके खिलाफ नजर आते हैं और उनसे गुस्सा होते हुए नजर आते हैं कि तुमने टास्क के दौरान तुम बहुत सारी चीजें ऐसी कर देते हो शायद तुम्हें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि तुम भूल जाते हो कि बिग बॉस में कुछ नियम दिए जाते हैं, उनको तोड़ना नहीं होता। लेकिन Pratik Sehejpal उन नियम को भी तोड़ते हुए नजर आते हैं।
तो प्रतीक जो है वो काफ़ी ज़्यादा नियमों का उल्लंघन कर देते हैं और शायद इसकी वजह से ही घर वाले जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं। क्या आपको लगता है कि प्रतीक जो है वो कई बार अनफेयर गेम खेलते हैं? आप कमेंट सेक्शन पे हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अब जो दिव्या है वो प्रतीक से खुश नहीं है, लेकिन दिव्या से जो इंसान बहुत खुश हैं वो है गौहर खान। गौहर खान ने दिव्या की बहुत तारीफ की और दिव्या को लेकर बहुत अच्छी अच्छी बातें करी। क्या क्या बातें करी नरगिस दिव्या ने?
देखिए, हम गौहर खान की बात करें तो गौहर खान ने Divya Agarwal की बहुत ज्यादा तारीफ करी। गौहर खान बोलती है मैं बिग बॉस को बहुत ज्यादा फॉलो करती हूँ, सबको पता है कि बिग बॉस की वो कंटेस्टेंट भी रह चुकी हैं गौहर खान ने Divya Agarwal की बहुत ज्यादा तारीफ करी। गौहर खान को दिव्या का गेम जो है बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। उन्होंने जिस, उन्होंने बोला है कि जिस तरीके से Divya Agarwal ने अभी तक जितने भी टास्क परफॉर्म किए और अकेले अपने दम पे लड़ती हुई नजर आई, उनका ना कोई दोस्त है बिग बॉस में और वो अपना दोस्त मानते हैं निशांत और राकेश को, लेकिन राकेश और निशांत भी ज्यादातर उनके साथ बैठे हुए नजर नहीं आते हैं। लेकिन इकलौती वो लड़की है कि जब कनेक्शन सभी के थे वो इकलौती सोलो परफॉर्म कर रही थी और उनका कोई भी कनेक्शन नहीं था। कुछ टाइम के लिए उनका तीन चार दिन के लिए या फिर एक हफ्ते के लिए उनका कनेक्शन बना था Zeeshan Khan, जिसके बाद वो घर से बेघर हो चुके थे। उसके बाद से Divya Agarwal अकेली नजर आई और वो अकेली खेलती हुई आज तक यहाँ तक टिकट टू फिनाले जो उन्होंने जीता है, ये एडवांटेज जो उन्हें मिला है टिकट टू फिनाले का, वो मिलना चाहिए, गौहर खान ने बोला, क्योंकि वो लड़की बहुत ज्यादा धाकड़ गर्ल है और वो बहुत अच्छे से सारे टास्क खेलती हुई नजर आती है और वो बिना डरे अपने दम पर हर चीज परफॉर्म कर रही है बिग बॉस के अंदर।
तो बिग बॉस के अंदर दिव्या की गेम को गौहर ने बहुत पसंद किया। दिव्या जो है वो अकेली लड़ती दिखी थी, काफी देर तक उनका कोई कनेक्शन नहीं रहा। हालांकि अब कनेक्शन वाली कहानी खत्म हो चुकी है, सभी इंडिविजुअल गेम खेल रहे हैं, लेकिन जब कनेक्शंस थे तब दिव्या जो थी वो अकेली थी। इसके बावजूद उन्होंने लोगों का दिल जीता, अच्छा परफॉर्म किया, टास्क भी कर रही थी और शायद यही वजह है कि गौहर खान अब उनकी तारीफ करती दिख रही हैं। आपको क्या लगता है, क्या आपको भी लगता है कि दिव्या की जो गेम है वो बहुत अच्छी थी और टिकट टू फिनाले जीतने की वो लायक थी? आप अपनी बात हमारे साथ कमेंट सेक्शन पे रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Neha Bhasin की। Neha Bhasin ने एक नया लुक सबके सामने रखा है। Neha Bhasin की लुक को लेकर काफी चर्चाएं हो रही हैं, इसके बारे में नरगिस बताइए, अब उनकी नया लुक में हम क्या देख रहे हैं?
देखिए, Neha Bhasin की काफी लोग तारीफ करते हुए नजर आते हैं, जो उनके फैंस हैं वो उनकी तारीफ करते हुए नजर आते हैं, लेकिन काफी लोग उनकी आलोचना करते हुए भी नजर आते हैं। जैसे बात करें जिस तरीके का उन्होंने नया लुक अपना लेकर के आई हैं और जिस तरीके से वो घर में घूम रही हैं अपने बालों के साथ जो उन्होंने नया लुक किया है, उसके बाद उनके काफी ज्यादा फैंस को वो लुक बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है और वो उनके जिस तरीके से वो गेम भी खेलती हुई नजर आती है और जिस तरीके से उनकी पर्सनैलिटी है उनके फैंस को बहुत ज्यादा पसंद आती है। लेकिन काफी ज्यादा लोग जैसे Neha Bhasin का इस तरीके का लुक करना और जिस तरीके की उनकी पर्सनैलिटी है और जिस तरह से वो गेम खेलती हुई नजर आ रही है वो उन्हें बिल्कुल ही पसंद नहीं आता और वो उनकी आलोचना करते हुए नजर आते हैं, लेकिन उनके चाहने वालों को वो पसंद आ रहा है। Neha Bhasin के लिए यही बहुत बड़ी बात है कि उनके जो फैंस हैं, उनके जो चाहने वाले हैं वो उन्हें पसंद कर रहे हैं, बाकी से उन्हें मतलब ही नहीं है कि कौन उनके बारे में क्या बोलता नजर आता है।
तो कौन क्या बोलता है इसकी परवाह नेहा नहीं करती है। नेहा जो है वो अपनी लुक के साथ एक्सपेरिमेंट कर रही है, हर किसी को पसंद है अपनी लुक के साथ एक्सपेरिमेंट करना।
हम्म।
आपके हिसाब से उनकी नई लुक कैसी लग रही है? क्या आपने उनकी नई लुक को आ, अच्छा लगा आपको उनकी नई लुक? हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए आगे बात करते हैं, बात करते हैं अब शमिता की और राकेश की। तो शमिता और राकेश की जो लव स्टोरी है वो काफी समय से हम देख रहे थे। तो शमिता और राकेश की लव स्टोरी में हमने बहुत कुछ देखा, लेकिन अब जब से ये कनेक्शन टूट रहे हैं तब से हम देख रहे हैं कि अब आ, इनके बीच का वो प्यार नहीं दिख रहा। अब जब से ये कनेक्शन वाली बात बिग बॉस ने खत्म कर दी, उसके बाद से राकेश और शमिता जो है लड़ते दिखते रहते हैं, छोटी-छोटी बातों पे इनकी बहस हो जाती है और इन सारी चीजों की वजह से शायद अब हमें थोड़ा सा डाउट होने लगा है कि ये प्यार भी था कि नाटक था।
देखिए शमिता की बात करें, राकेश को जहां तक मुझे लगता है वो बहुत ज्यादा सीधे हैं और वो सिर्फ काम से काम रखते हैं, मतलब की बात करते हुए नजर आते हैं। लेकिन शमिता शेट्टी ही है कि राकेश को बहुत सारी चीजें करने से रोकती ही नजर आती है, उन्हें मतलब जलन होती है लोगों से। जब श-, राकेश के साथ कोई बैठता हुआ नजर आता है तो कहीं ना कहीं राकेश को ये चीज अच्छी नहीं लग रही है। वो बोलते हैं कि हमेशा शमिता मुझे टोकती हुई नजर आती है बहुत सारी चीजों के लिए, और ये चीज सभी घर वाले ही बोलते हुए नजर आते हैं कि उन्हें अपने इशारों पर नचाती हुई नजर आती है शमिता शेट्टी। तो शायद कहीं ना कहीं यही वजह है कि शमिता और राकेश के बीच में जो नजदीकियां थी अब वो दूरियां बदलती नजर आ रही हैं और दोनों के बीच वो वाली बॉन्डिंग नहीं रही जो हमने डे फर्स्ट से देखी थी, जिससे कनेक्शन टूटा है। तो उनके बीच में जो दूरियां हैं वो साफ दर्शकों को नजर आ रही हैं और उनके फैंस जो उनकी जोड़ी को बहुत ज्यादा पसंद कर रहे थे अब वो भी बहुत ज्यादा निराश हैं जिस तरीके से उनकी दूरियां बढ़ती हुई नजर आ रही हैं।
तो जिस तरह से दूरियां राकेश और शमिता में बढ़ती जा रही हैं, उससे शमिता के लिए शायद बैड न्यूज़ हो सकती है। एक और बैड न्यूज़ जो शमिता के लिए हमने देखी वो ये कि उनको हाल ही में चोट भी लग गई।
हम्म।
ये चोट उन्हें टास्क की वजह से लग, टास्क में लगी और किस इंसान की वजह से लगी इसके बारे में भी नरगिस बताइए।
देखिए टिकट टू फिनाले टास्क चल रहा था जिसके बाद खींचातानी बहुत ज्यादा हो रही थी। Pratik Sehejpal आ करके शमिता शेट्टी को धक्का मार देते, इसके बाद शमिता, शमिता शेट्टी गिर जाती है और उन्हें लग जाती है चोट। फिर राकेश आ करके उन्हें गोद में उठा के ले जाते हैं और उनके जो पैर में चोट लगी होती है उसे दवाई वगैरह लगा करके उन्हें ठीक करने की कोशिश करते हैं और वो उनसे कहते हुए नजर आते हैं कि आप ठीक हो। लेकिन जो राकेश जिस तरीके से वो परवाह करते हैं शमिता शेट्टी की, वो ऑडियंस को बहुत ज्यादा पसंद आती है। लेकिन कहीं ना कहीं कभी-कभी शमिता शेट्टी बहुत ज्यादा गुस्सा करने लगती है राकेश के ऊपर।
तो कभी कभार जो शमिता है वो बहुत ज़्यादा गुस्सैल हो जाती हैं, राकेश पर जो है भड़क जाती हैं। हालांकि राकेश का जो नेचर है वो बहुत शांत स्वभाव के हैं, काफ़ी मैच्योर इंसान है, वो कैसे भी चीज़ों को, सिचुएशन को हैंडल कर लेते हैं, शमिता को हैंडल कर लेते हैं। अब ये जो पूरी कहानी है ये कहाँ जाके रुकती है, आगे इस कहानी में क्या मोड़ आता है, ये भी देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहीं रैप अप करेंगे। आज हमने आपके साथ सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी जो हमने पिछले एपिसोड में देखा। उम्मीद करते हैं आपने हमारी इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। आप इस शो को लेकर क्या मानते हैं हमें कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइएगा। दिव्या को लेकर आपका क्या कहना है? अब उन्होंने फाइनली जो फिनाले टू टिकट जीत लिया है, क्या वो सही रहा या गलत रहा? क्या ये मेकर्स ने जानबूझ के ऐसा किया है या इसमें कुछ झोल है? ये बात हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। फिलहाल मुझे और नरगिस को दीजिए इजाजत, आपसे मिलेंगे जल्दी। नमस्कार।